मौसा विभा के चेतावनी एक बार फिड़ से सही सावित हुई है। इस बार समय से बर्फबारी ना होने से परिटक और स्थानी लोग खासे मायुश थे लेकिन अचानक हुई इस बर्फबारी से सभी खासा उससाहे थें रेल स्टेशन हर्शिल और धराली में भी बर्फबारी जारी है यमनोत्री का नियूंतम तापमान माइनस पांच जक्की गंगोत्री का माइनस दो दर्श किया गया है बर्बारी होने से गंगोत्री नाशन हाईवे, जांगला, बेरुगाटी और धराली के पास बंद हो गया है आखिर लंबे इंतजार के बाद कुद्रत महरबान हो गई है, चारों और पहाडियों पर बर्फ की सपेद चादर साथ देखी जा सकती है क्या सडक, क्या पेड़ पौधे, चारों और बर्फ ही बर्फ से ये अटे पड़े हैं, मार्ग इस कदर बर्फ से सपेद हो गए हैं कि अब इससे गाडियों का निकलना भी दुबर हो रखा है, जहां एक और बर्फ परेटकों के चेहरे की मुसकान बनती है लोग एंजॉई करने के लिए बर्फीले इस्तान की ओर आते हैं, वहीं जो इस्तानिया कास्तकार हैं, उनके चेहरे भी बर्बारी से खिले हुए हैं, क्योंकि जो कैस क्रॉप से इन पहाडियों पर उगाई जाती है, वो निर्भर करती है बर्बारी पर, ऐसे में लंबे इ चाहूंगा दिखाएं कि तरीके से यह गाड़ी जो है आगे नहीं बढ़ पा रही है, क्योंकि सड़क पर चारों और बरफी बरफ पड़ी वी है, और इस बरफ की वज़े से जो है गाड़ियां फिसल रही है, गाड़ियां आगे नहीं बढ़ पा रही है, गाड़ियों के गाडि के जो चक्ते हैं वो पूरी तरह से अपने ही इस्तान पर घूमने लगते हैं इसे जो है दिकटों का सामना करना पड़ता है हम जाना चाहेंगे करेटक का आये हैं यहां पर क्या नाम है आपका दिया जी कितना दिक्कत हो रही बरबारी से और बहुत जागा आप से लेकिन उतना ही मज़ा भी आ रहा है कापी सुंदर लगा कहां से आये हैं तो यह गाजयाबाद से आये हैं इंको इनका काई मानना है कि खुछी तो मिल रही है बरबारी को देख करके बरबारी का और बरफ का लुप्त यह उठा रहे हैं लेकिन यहां पर जो है सड़कमार के बंद होने की वजह से इनको दुस्वारियों का भी सामना करना पड़ रहा है उनकार बहु गुना उत्राखंट तक उत्र करना पर जगया उनकार भी सामना है तो मिल रहा हैं भी सामना है